इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cognidep 5 मिलीग्राम टैबलेट का इस्तेमाल अल्जाइमर की बीमारी के माइल्ड से मॉडरेट स्तर के डिमेंशिया के इलाज के लिए किया जाता है। यह एक बढ़ती बीमारी होती है जो धीरे धीरे आपकी मेमोरी और सोच पर असर डालती है। यह इस बीमारी का इलाज नहीं करता है, लेकिन स्मृति, सतर्कता और अन्य लक्षणों को ठीक करने में मदद कर सकता है। Cognidep 5 मिलीग्राम टैबलेट कैसे लेना है, इस बारे में आपके डॉक्टर आपको विस्तार से समझाएंगे। आप इसे खाने के साथ ले सकते हैं। अच्छा होगा कि रात को सोने से पहले। अधिकतम लाभ पाने के लिए निर्देशों का ध्यान से पालन करें। आपकी व्यक्तिगत ज़रूरतों के अनुसार Dose समय समय पर बदल सकती है। लक्षणों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है, तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें। डॉक्टर से परामर्श किए बिना आपको इस दवा का सेवन बंद नहीं करना चाहिए। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, डायरिया यानी कि दस्त, नींद न आना, उल्टी, मांसपेशियों में ऐंठन, थकान और वजन घटना यानी कि एनोरेक्सिया शामिल हैं। अपने आप को हाइड्रेटेड रखने के लिए बहुत सारे तरल पदार्थ पिएं। इलाज की शुरुआत के दौरान या जब आपकी खुराक बढ़ाई जाती है तो आपको अक्सर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आमतौर पर जैसे जैसे आपके शरीर को Cognidep 5 मिलीग्राम टैबलेट की आदत हो जाती है, साइड इफ़ेक्ट धीरे धीरे दूर होते जाते हैं। अगर वे गंभीर हैं या ठीक नहीं हो रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। यदि आपको कभी भी हृदय की समस्या, पेट में अल्सर, मिर्गी या अस्थमा रहा है तो Cognidep 5 मिलीग्राम टैबलेट का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए। इसके अलावा यदि आप अन्य दवाएं ले रहे हैं तो वे इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, इसलिए सुरक्षित रहने के लिए अपने डॉक्टर को इस बारे में बताएं। गर्भावस्था के दौरान यह दवा केवल तभी ली जानी चाहिए अगर सलाह दी जाए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।